हमारे यहाँ कभी-कभी चारों वेदों के पारायण का आयोजन किया जाता है और विद्वान वैदिक वेद पाठी ब्राह्मणों को बुलाया जाता है और वेद पाठ कराया जाता है। कहीं-कहीं अठारह पुराणों का भी पारायण होता है क्रम से। पुराणाचार्यों को, ऐसे शास्त्री विद्वानों को बुलाया जाता है और पुराणों का पाठ होता है। <clears throat> कतिपय पुराणों की कथा होती है। भागवत महापुराण है, शिव महापुराण है, भगवती देवी भागवत की बात है। लेकिन कहीं-कहीं विद्वानों के द्वारा इन पुराणों की कथा भी होती है और पुराणों का पारायण तो कई जगह होता है। भगवत गीता पर तो प्रवचन होते रहते हैं और भगवत गीता का पाठ भी लोग करते रहते हैं। कईयों को तो संपूर्ण श्रीमद् भगवत गीता कंठस्थ भी है। लेकिन चतुर्वेद पारायण किया जाए, सभी पुराणों का पठन किया जाए, पाठ किया जाए, भगवत गीता का पाठ किया जाए, विद्वत्ता की भी जरूरत है, पांडित्य की जरूरत है, बहुत समय भी लगेगा उसमें। लेकिन उसके स्थान पर केवल एक Gayatri मंत्र जप लिया जाए तो चतुर्वेद पारायण हो गया, सभी पुराणों का पाठ हो गया, सभी शास्त्रों का पठन हो गया, गीता पाठ भी हो गया। अक्षर चौबीस परम पुनीता, इनमें बसे शास्त्र श्रुति गीता। तो जिस प्रकार भागवत जी के महात्म्य में भगवान वेदव्यास जी लिखते हैं कि किम श्रुतैः बहुभिः शास्त्रैः पुराणैश्च भ्रमावहैः एकम भागवतम शास्त्रम मुक्तिदानेन गर्जति। भागवत की महिमा बताया गया है और निश्चित रूप से वेदोपनिषदाम सारा जाता भागवती कथा। भागवत भी समस्त वेदों और उपनिषदों का सार है।
लेकिन वो अठारह हज़ार श्लोकों में है। और इसलिए ही कथाओं में हम कहते रहते हैं कि वेदों का सार Gayatri मंत्र है। श्रीमद् भागवत भी वेद उपनिषद का सार है, लेकिन वेदों का जो सार है Gayatri, उसका वो विस्तार है श्रीमद् भागवत। तो आपने यदि Gayatri मंत्र का जप किया तो आपने भागवत पाठ भी कर लिया। ये सब मैं आरंभ में आज इसलिए कह रहा हूं कि जिस तरह से भागवत इत्यादि की हम कथा सुनते हैं तो पहला दिन महात्म्य का होता है, उन उन पुराण की महिमा का गायन किया जाता है।